अगर आप खरीदने वाले एक 7000 का gaming headphones तो आप बिना देखे कोई भी headphone उठा नहीं सकते आपको एक अच्छी audio quality, audio features, उसका build quality, also आपको उसमें अच्छा mic भी चाहिए होगा, तभी आप tension free होकर के वो headphone खरीद पाएंगे, तो आज इस वीडियो में हम आपके यही help करने वाले हमें हर headphone के price मिलते रहेंगे, ऐसे ही, आगे हम बात करते हैं इसके detail में, तो इसमें आपको 50 mm का driver आता है, एन इसमें एक अच्छा audio feature यह है, इसमें आपको 7.1 surround sound का support आता है, इन साथ में आपको इसमें DTS headphone X 2.0 का feature भी आता है, इसके mic की बात की जाए, तो आपको यहापे normal mic मिलता है, तो इसमें आपको कोई noise cancellation का feature नहीं आता है, और कोई additional feature नहीं आते है, यह एक 6 mm का microphone है, जैसा कि आपको दिख रहा होगा, यह तो ऊपर नीचे होता होगा, यह bend तो होता नहीं होगा, frontier forward, बट यह bend होता है, आप उसको थोड़ा सा bend कर सकते हैं आपके face की तरफ, जो पर आपको 2 minutes की cable length मिल जाएगी, और इसमें जो control feature है, आपको सब headphone पे एक volume increase and decrease करनेगा, एक dial मिलेगा, रेस्ट आपको आपके headphone के wire पे कोई control features नहीं आते हैं, इसकी cable की बात की जाए, तो यह एक braided cable के साथ नहीं आता है, और जो connecting port है, वह 3.5 mm jack है, हाला कि आपको साथ में USB converter में भी मिल दाएगा, ताकि अगर आपको आपके PC में USB port के through connect करना है, तो आप कर सकेंगे, और इसमें आपको RGB lighting available नहीं है, एक बहुत ही premium steam series का Arctis, सबसे पहले इसके बात करते हैं audio driver के, तो यहाँ पे आपको 50 mm का audio driver मिलता है, next audio features की बात करें, तो इसमें आपको 7.1 surround sound ज है, बट स्टिल इसकी audio quality काफी अच्छी है, now talking about the mic, इसमें आपको noise cancelling एक microphone आता है, जो की bidirectional है, और ये एक detachable microphone है, next बात करते हैं, हमारे cable length and हमारे control features की, इस headphone के, तो यहाँ पे आपको 3 meters का cable length मिल रहा है, जो की बहुत जादा है, आगे control features की बात करें, तो आपको आपके headphone पर ही दो control feature आएंगे, एक volume increase and decrease करने का dial आएगा, एक switch button आएगा, जो की आपके headphone के mic को mute and unmute करने के लिए होगा, next बात करते हैं, यहाँ पे आपको एक braided cable नहीं मिलेगी, इस headphone में, इसका जो एक connecting part है, वो एक 3.5 mm jack है, इसके साथ आपको conversion cables भी आएंगे, बट एक USB converter नहीं आ आएगा and guys इसमें आपको RGB lighting नहीं मिलेगी, so next headphone in our list is the HyperX Cloud Core, तो सबसे पहरी चीज इसमें आपको जो है audio driver का size बड़ा है, जो की 53 mm का है and इसमें भी अच्छे audio features मिलते हैं आपको, जैसे की 7.1 surround sound and also DTS headphone X, but एक down version है, जो की 2.0 available था आपको Logitech में and इसमें नहीं है, next इसमें भी noise cancellation का feature लाता है with bi-directional microphone and ये एक detachable microphone है, इस headphone में भी, next company ने cable length का तो इतना अच्छे से बताया नहीं है, but हम अगर control features की बात करें, तो इसका जो control box है, उसमें कफे सारे features आते हैं, अब आपके headphone की volume कम कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं and even also आपको सिर्फ normally आपको mute करने क option मिलता है, mic को, but यहाँ पर भी आपके mic के level को increase and decrease भी कर सकते हैं, plus आपके microphone को mute भी कर सकते हैं, तो काफी सारे control features मिल रहे हैं and ये एक बहुत अच्छी खासी blade cable के साथ आता है, तो आपके लिए बहुत असानी होती है, तो headphone का connecting part हो 3.5 mm jack है, but साथ में आपको control box ही मिलता है, उसमें आप connect करेंगे आपके 3.5 mm jack को, तो उसका जो out है वो USB है and easily आप कहीं भी connect कर सकते हैं and इस headphone में भी RGB lighting नहीं मिलते हैं, तो क्या दोस्तों आप fan है Razer के, तो next headphone आपके लिए ही है, जो कि है Razer Kraken X, but सबसे पहले इसके feature की बात करें, तो ये इसका जो audio driver थोड़ा चोटा है, but इसका microphone detachable नहीं है and other microphone features नहीं है, next guys other features की बात करें, जैसे की control features की, तो इसके जो headphone है, उसमें ही आपको volume increase and decrease करने के लिए dial मिलता है and mute and unmute करने के लिए mic को एक switch button आता है, lastly हमारे headphone की जो cable है वो प्रेटिट नहीं है and इसका connecting part है, वो एक 3.5 mm jack है and इसमें भी आपको RGB lighting available नह है, अब हम चलते हमारे last headphone की तरफ जो कि काफी ज्यादा famous है, जो कि Corsair का H60 Pro है, सबसे पहरी चीज़ इसमें मिलता है आपको 50 mm का audio driver, अगर आगे audio features की बात की जाए, तो इसमें भी आपको 7.1 surround sound का feature आता है, जो कि काफी अची बात है, बट इसमें आपको DTS headphone X नहीं है, next इ जो कि एक unidirectional microphone के साथ आता है, और हमारे इस headphone का भी mic detachable है, next इसकी cable length and features की बात के रहे, तो यहाँ पे आपको 1.8 meter की cable length मिलती है, lastly guys इसे भी आपको same control features आते है, जो कि mic को mute and unmute करने के लिए switch होता है, and एक dial होता है volume increase and decrease करने का आपके headphone का, lastly अब बात करते हैं, इसमें आपको braided cable मिलती है आपके headphone की, and जो इसका connecting part है, वो 3.5 mm jack है, and इस headphone में आपको RGB lighting available नहीं है, but आपको यहाँ पर एक converter आता है, जो कि यूज़ करके आप 3.5 mm jack को convert कर सकते हैं, यूज़ बोर्ट में, जो कि आपको help करेगा, आपका 7.1 surround sound feature यूज़ करने में, so यह था last headphone हमारे list में, अगर आपको अभी तक कुछ भी doubts आये हैं, किसी भी headphones related, तो comment section में जरूँ पूछे हैं, आपका answer आपको तुरंट कुछ घंटों में मिल जाएगा, and guys, अगर आप कोई video किसी भी way में helpful लगा, तो एक like तो ठोक दीजएगा, and subscribe करके रखियागा, तार आपको ऐसी informative videos and helpful videos मिलते आये feature में, so guys, thanks for watching and have a nice day.